हलो एवरिवन वेलकम टू स्टार आईक्यू मेरा नाम है सुनील और आज 14 दिसंबर 2020 के हर्याना करेंट अफेर इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं सभी की तियारी करना अब बहुत ही असान हो गया है एक स्पेशल फ्री मौक टेस्ट स्रीज स्पेशली रानी में के दवारा जो की 19 दिसंबर को कंडेक्ट करवाया जाएगा इसके साथ ही रानी में के दवारा 20 दिसंबर को स्पेशल फ्री क्लासिस के अंदर जो है इस टेस्ट का analysis भी होगा अगर आप लोग पहली बार anacademy पे जा रहे हैं तो क्या करें आप लोग आप मेरा unlock code star IQ जरूर यूज कीजिएगा star IQ जो है मेरा unlock code है इसे use कर लीजिएगा anacademy platform के ये code यूज करने से anacademy plus का 10% instant discount आपको मिल जाएगा अगर आप लोग जो है कोई भी course अगर purchase करना चाहेंगे तो जल्दी से description box में दिएगे link पे click कीजिएगा enroll कीजिएगा और crack कीजिएगा अपने exam anacademy के साथ में कल आप से सवाल पूछा था उसका सही जवाब क्या रहेगा मुक्या मंतरी सरी मनोहर लाल खटर ने किस जिले के पिंजोर में स्थापित किस जिले के पिंजोर में स्थापित अत्याधूनिक सेब फल और सबजी की अत्याधूनिक मार्केट जो कि स्थापित की जा रही है इसके दूसरे चरण के मास्टर प्लैन को मंजूरी दे दी तो इसके उसन का सही अंसर था पंचकुला यानि की ए आप्शन जो था इसका हमारा वो बिल्कुल ठीक था बढ़ते हैं आगे और आज हर्याना में किसान अब की बार खालिस्तान में जाके अपनी फसल समंदी जानकारी और फसल की पेमेंट समंदी जानकारी का अपडेट ले सकेंगे ध्यान दीज अब की बार तो ऐसा स्पेसली हुआ है अबकी बार अटल सेवा के अंदर पे फसल समंदी जानकारी और फसल की पेमेंट समंदी जानकारी का अपडेट ले सकेंगे मैं फिर कह रहा हूँ अगर पूचा जाता कि अब तक मतलब कौन कौन से केंदर है जहां पे जो है किसान अपडेशन आया है जिसमें अटल सेवा के अंदर जो है उसको भी एड़ अप कर दिया गया है तो ये बात आपको याद रखनी है ए आप्शन जो है इसके उस्तन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा और इस बार जो है असी लाख टन गेहूं खरीद के जो है इंतजाम होंगे हर्याना सरकार के दवारा ठीक है ये भी एक इपॉर्टन बात है वर्स 2021 में परदेश में 75 से 80 लाख टन गेहूं करीद के इंतजाम किये जाएंगे इस बार परदेश में हर्याना में 25.34 लाख हेक्टेर में गेहूं की बिजाई का लक्षय निर्धारित भी किया गया है तो ये की इपॉर्टन चीज रहती है आपके लिए ठीक है और 119 लाख टन से अधिकुल उत्पादन का लक्षय रखा गया है ये चीज़े एक्जाम में पूछी जाती है कि इस बार का लक्षय कितना था और हमने कितना जो है अचीव किया है अचीव जब करेंगे तो तो बता ही दूगा मैं आपको ठीक है गेहूं सीजन 2021 में किसानों का गेहूं खरीदने की तियारी पहले से ही सुरू कर दी है इसलिए जो है पी के दास जो की अत्रिक्त मुख्य सची हुआ है खादे एवं आपूर्ती विभाग हर्याना के इन्होंने का है कि इस बार जो है अगले सीज सरकार ने मुझूदा स्टांप ड्यूटी पर कितने परसंट की दर से सर्चार्ज लगाया है तो हर्याना परदेश सरकार ने मुझूदा स्टांप ड्यूटी पे जो है मुझूदा परसंटेज से दो परसंट का जो है सर्चार्ज लगाया है यनकि ए आप्शन जो है इस क्य दूलरासी जु है जिला परिशद और ग्राम पंचायतों को भी दी जाएगी वहर्जानेमें गाओं की भूमी का अस्तान सरण मेंगा हो और इसंसे गाओं की पंचायतों का यूं कहईगा आमने नहीं बढ़े गी एक एक्स वगरा ये एक्ट कोन सा था कानून कोन सा था अठारा सो निनान में ठीक है और ऐसा क्यों किया गया है क्योंकि COVID-19 की वज़े से इस बार जो है राजस्व में बहुत ही भारी कमी आई है तो उसको पूरा करने के लिए ठीक है और एक बात और याद रखिए गा यह है दो सुल्क लगाने संबंदी परवधान जो है और कहां पे लिखा हुआ है यह हर्याना पंचायती राज कानून उनिस सो चुरानमे की धारा इक्तालिस वन बी में ही है ठीक है तो यह बात आप याद रखिएगा जिसे बीते 26 वरसों में आज तक नहीं लाया गया था तोड़ा याद रखिएगा आप लोगे यह भारतिय स्टांप कानून तो कौन सा है 1899 के अंतगत आता है और हर्याना में जो है यह कौन सा आता है आपका 1994 की इधारा 41 वन बी के अंदर आता है यह दोनों चीजे अलग लग है इसमें कन्फ्यूज मत होना आप के अंदर सरकार में इलेक मनोहर लाल चावला की किताब का यानि कि बी ऑप्शन जो है इस क्योसन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा स्वास्ते विसे सग्ये बुजूर्ग जो है यह घर से बाहर नहीं निकले COVID-19 के दौरान और इन्होंने 83 वरसी यह बुजूर्ग ने जो है अभी मनोहर लाल चाव अपने किताब लिख डाली और इसी किताब का जो है विमोचन किया गया है रिसेंटली जोती अरोडा के दवारा जो की विशेश सची हूँ है किसमें सूचना और तकनीकी विभाग के दोरान के अंदर आगे जाते हैं तो भारत में पहली बार कितनी उनिवस्टी में एक साथ गीता का पार्ट होगा तेकि वह बहुत इपॉटन्ट है ये अंतराष्ट गीता महुत सवाले किसें हर रोज इस बार तुड़ा यूनिक यूनिक आपको चीजे देखने को मिल रही है इस बार 17 जो है यूनिवस्टी के अंदर पहली बार गीता का पार्ट होगा देश विद परनी की संस्कृत विस्स विधाल ले है जो कि मुंडरी में है आपका और यहां पे 17 से 25 दिसंबर तक महुत्सों के कारेकरमत का आयोजन होगा ठीक है तो मुंडरी के अंदर 17 से 25 होगा देश के 16 में जो 16 युनिवस्टी है वहां पे 21 से 25 दिसंबर के दोरान होगा यह ओफिश क्या है आपका कुर्चेतर डवलप्मेंट बोर्ड और इसके सच्चिव का नाम क्या है जी अनुपमा ठीक है अब तो यह चीज़ें आपको याद रखनी है कुर्चेतर प्रसादम भी आपको याद रखना है इस बार वाला ठीक है और यहां पे एक अंतरास्ट यह संग्राल ही के अंदर जो है M-I-C-A-D-A यनकी A options है इस क्युस्टन का हमारा Micro Irrigation and Command Area Development Authority इसके रूप में पुनर गठित और पुनर पदनामित करने का निरने किया गया है क्यों किया गया है क्योंकि हर्याना के अंदर अलग-लग नहरों पर और Water Course के कारें को प्रभावी तरीके से जो ह किया जा सके इस वज़े से ही आपको जो है याद रखना है ये वाला क्युस्टन आगे जाते हैं हम लोग तो हाल ही में वीडियो कॉन्फरेंस के माध्यम से मुख्यमंत्री जी ने किस जिले में पंचनद सदन का सिल्यानास किया है तो मुख्यमंत्री जी ने जो है पंचनद शिल्यानास जो किया है इस सदन का सिल्यानास किया है हर्याना के फतेवाड डिस्टिक के अंदर बी option जो है इस क्युर्शन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा वीडियो konferencing के माध्यम से किया है समाजिक संस्था के दवारा निर्मित इस प्रकार के भवन सदै उस समाज को जोडने का काम करते हैं जहां सभी बिरादरी की लोग इकठे होके समाजिक दिरिश्टिक कौन से अलग-अलग विशों पे काम करते हैं और अलग-लग विश्यों से जो है यूँकर ये उसको अलग-लग तरीके से यूज भी करते हैं और ऐसा करना जुरूरी भी है क्योंकि समाज की अलग-लग योजना जो है उनको बढ़ावा देने के लिए अलग-अलग वर्ग को बढ़ावा देने के लिए ठीक है यह ऐसे से जो है कारे करम या ऐसे सदन जो है इनका उदगहातन या ऐसे सदन का होना हर्याना में जरूरी है अब जिकर किसका है? फतेवाद का है फतेवाद को हम लोग मैप में देख लेते हैं लतेवाद में फिरोज शाहा की लाट फेमस है बना वाली जो की हडपा सब्वेता से बहुत फेमस है यहां पे मिट्टी का हल मिला था कुनाल बहुत फेमस है यह भी आपका जो है हडपा सब्वेता से संबंदी थी है और के साथ में अशोक का पिलर भी यहां पे है एक है तो य युनिवस्टी का नाम HEU है यानिकी हर्याना एगरिकल्चर युनिवस्टी वन अव दे मोस्ट इपॉर्टन क्यूसन चोदरी चरण सिंग हर्याना किर्शी विश्व धाले ने हिसार के किर्शी वेग्यानिकों ने गेहूं की डेवल्यू एच 1279 किसम विक्सित की है इस किसम को भारत के उतरपस्च में मैदानी इलाकों में जो है त्यार किया गया है और इस किसम की खास बात क्या है ये किसम जो है 75.8 कुटल परती हेक्टेर और 91.5 कुटल परती हेक्टेर की समभावित उपज से जो है दे सकती है इतनी मतलब ये उपज के हिसाब से कईएगा बहुत ज College और CSIR की study में सामने आया है कि यदि आप 30 सेकंड है क्लोर हैक सिडन से बने माउथ वो से गरारा करते हैं तो इससे क्रोना वाइरस जो है या यूँ कही है क्रोना वाइरस से समभावित कोई भी आपका symptom है वो खतम हो जाएगा ठीक है तो क्रोना क्सिन खतम हो जाएगा ये अभी हाली में रिसर्च किया है पंजाब यूनिवस्टी ने यानि कि ए आप्षिन जो है इस क्युस्टन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा अगर आप 30 सेकंड तक जो है क्लोर हैक सीडन के साथ अच्छे ढंग से गरारा करते हैं तो क्रोना संक्रमन से मुक्ति पा सकते हैं ऐसा चंड़िगड में जो पंजाब यूनिवस्टी है इसके डेंटल कॉलेज ओफ यूनिवस्टी ओफ माइक्रो बायलोजिकल टेक्नोलोजी इसने इसका जो है एक टाइप का यूँ करिएगा CSIR के साथ में मिलके एक स्टेडी की है माइक्रो बायल के साथ मिलके और डेंटल कॉलेज की स्टेडी के अकोडिंग ये पता लगा कि 99.9 परसंटेज तक मुँ में अगर कोई करोना वाइरस का सिम्टम है तो खतम किया जा सकेगा हाँ 0.2 परसंटेज जो है यूज करना होगा कलोर हैकडिसन फ्लोराइड ठीक है और ये 99.9 परसंटेज के टाणू खतम कर देगा इसके अलावा पोवी डन आयोडीन जो है इसका भी उप्योग किया जा सकता है मुँ के अंदर संभावीत वाइरस को मारने के लिए CSIR का फुल फोर में Council of Scientific and Industrial Research इसके हेड का नाम क्या है शेकर सी मांडे और इसके स्थापना 26 सेप्टेंबर 1942 को हुई थी और पंजाब यूज की स्थापना 14 अक्टूबर 1882 को हुई थी हर्याना की किस यूणवस्टी को टाइमस Higher Education World University सब्जेक्ट रैंकिंग 2021 में स्थापन मिला है तो टाइमस Higher Education World University सब्जेक्ट 2021 में स्थापन मिला है और 601 से 800 के बीच का rank band मिला है इसको ठीक है ए ग्रेड मिली है और इस रेनी में 23.1 से 31.6 score जो है मिला है इसे university को और जीजे यू की स्थापना कब हुई थी 1995 में को recently अक्टोबर 2020 में अपने 25 साल पूरे किये हैं और एक बात और याद रखिएगा जीजे यू के VC का नाम प्रो and billing system की सुरुवात की है तो ये की है चंदीगड के अंदर यानि कि ए आप्शन जो है इस question का हमारा बिल्कुल ठीक रहेगा जल्दी विभाग के अंदर जो है विज्यापन, release order, billing system, सारे कुछ online हो जाएंगे ये इससे क्या होगा भस्ताचार कम होगा और सभी department में दानी अचंदीगड याद रखिएगा इसी के साथ में लेक्चर तो समाप्त होता है और आप के लिए question क्या रहेगा कि बारा से अठारा दिसंबर तक बेल ग्रेड सर्बिया में होने वाले विश्वकुस्ती चैंपियनसिप प्रत्योगिता है उसमें भारत का प्रतिनेदो म मुस्कुराते रहना थैंक्यू सो मच